Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. तो दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मैंने अपनी इंस्टाग्राम आईडी पर एक पोस्ट शेयर की थी जिसमें मैंने आजकल जो ट्रेंडिंग में बहुत ज़्यादा ब्लाउज़ चल रहा है, इस ब्लाउज़ की पूरी की पूरी जो रील है मैंने बना के डाली थी। लेकिन बहुत लोगों के कमेंट आए कि सर इसकी फुल वीडियो बनाओ जिसमें कटिंग और स्टिचिंग कंप्लीट हो। तो आज की वीडियो में आपको फुल वीडियो सीखने को मिलेगी जिसमें इस ब्लाउज़ को आप सीख सकते हो बहुत आसानी से। वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर है, लेकिन एक बार इस वीडियो को आप देख लोगे तो आप भी आसानी से इस ब्लाउज़ को बना सकते हो। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आप हमसे ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन स्टिचिंग सीखना चाहते हो तो स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ डेमो जो आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये है ब्लाउज़ का डेमो जो आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा, जिसमें मैंने आगे गले में रेड कलर का कंट्रास्ट देकर पाइपिंग लगाई है और इस प्रकार से ये जो है ये है इसकी राउंड बेल्ट और इस प्रकार से की जो फिटिंग आप देख सकते हो बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग का ये जो ब्लाउज़ है बनता है। एक बार पीछे से थोड़ा घूम के दिखाएं। ये देखिए पीछे जो है इसमें मैंने वी गला बनाया और वी गले में भी पाइपिंग लगाकर हमने इसमें जिस कलर का ये जो लहंगा है लहंगे के साथ इसको मैंने मैचिंग करके कंट्रास्ट में बनाया है। अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ये शानदार ब्लाउज़ कैसे बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले लंबाई का नाप लेंगे। जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज़ की लंबाई रखते हैं तो इनकी लंबाई रखूंगा मैं 14 इंच यानी कि 14 इंच। इसके बाद आपको एक नाप लेना है ये वाला, जिसे हम बोलते हैं फुल बस्ट। ये देखिए फुल बस्ट का नाप आपको लेना है इस प्रकार से। ये है इनका 35 इंच और एक होता है लोअर बस्ट, ये देखिए ये इनका 34 इंच है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं कमर की। तो कमर इनकी है इस प्रकार से आप देखें 30 इंच, बिल्कुल फिक्स नाप लेना, लूज नाप आपको नहीं लेना। बात करते हैं बाजू की, तो ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर ये जो सिलाई होती है जो आपको दिख रही है ना, इसी सिलाई के पास से आपको बाजू का नाप लेना। जितनी भी बाजू आप रखना चाहो रख सकते हो। इनकी मैं बाजू की जो लंबाई रखूँगा वो रखूँगा मैं 11 इंच और आगे से जो बाजू की गोलाई है इस प्रकार से आपको रखनी वो है इनकी 10 इंच। रही बात गले की, तो गले का नाप आपको कैसे लेना है, ये बाल थोड़ा आगे सरकाओ। ये देखिए कुछ लोग गले का जो नाप है इस प्रकार से क्रॉस में लेते हैं और कुछ लोग सीधा नाप लेते हैं, कैसे भी ले सकते हो, लेकिन मेरा जो तरीका मैं इस प्रकार से गले का नाप लेता हूँ। यहाँ पर आपको जो सिलाई की बिल्कुल सीध में इंच टेप को रखना है और इस प्रकार से जितना भी डीप गला रखना चाहो आप रख सकते हो। तो इनका गला मैं डीप बनाऊंगा वो बनाऊंगा मैं साढ़े दस इंच, ये मैं अपनी वाइफ के लिए ही बना रहा हूँ। पीछे का गला रखूंगा मैं साढ़े दस इंच और आगे से जो गला है, आगे से जो गला इस प्रकार से आप अपने हिसाब से जितना भी रखना चाहो। नॉर्मल जो गले का जो साइज होता है आगे से होता है साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः इंच जो है इनका मैं आगे से गला रखूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है वो होती है बस्ट पॉइंट। तो इसी जगह पे इंच टेप को रखना है और जो बस्ट पॉइंट है वो उसको आपने देखना है कि बस्ट पॉइंट कहाँ पर आ रहा है। इनका जो बस्ट पॉइंट आ रहा है वो आ रहा है दस इंच पर। तो ये हो गया इसका मेजरमेंट। रही बात शोल्डर के नाप की, तो शोल्डर के नाप की जरूरत नहीं पड़ती जब आप डीप गला बनाते हो। कैसे कटिंग करनी है, कैसे स्टिचिंग करनी है, आइए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है इसका मेन फैब्रिक जो कि मेरे पास लगभग 90 सेंटीमीटर के करीब है, क्योंकि बाजू का जो साइज़ थोड़ा बड़ा है। अगर आपको बाजू थोड़ी छोटी रखनी है, स्लीव्स थोड़ी छोटी रखनी है, तो 80 सेंटीमीटर में ब्लाउज़ आराम से बन जाता है। इसको रखता हूँ मैं साइड में।
पहले कटिंग होगी इसके अस्तर पर। तो ये देखिए, अस्तर की जब आपने कटिंग करनी है, क्योंकि इस ब्लाउज़ को मैं बनाने जा रहा हूँ बैक हुक, यानी पीछे हुक इसमें रहेंगे ब्लाउज़ में, तो जब भी आपने पीछे हुक वाले ब्लाउज़ की कटिंग करनी है तो ये देखिए जो किनारी वाले हिस्से हैं वो आपको रखने हैं अपनी साइड। अब कटिंग जब आपने इसकी करनी है तो कटिंग करते समय सबसे पहले आपको इस प्रकार से जो बैक में जब हुक लगते हैं तो उसके लिए आधा इंच का मार्जिन होता है। तो पहले मैं बैक की ही कटिंग करूंगा। ये इस प्रकार से देखें, आपको आधा इंच इस साइड मार्जिन रख लेना। ये देखें, ये है हमारे हुक और आई का मार्जिन आधा इंच। अब फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, जब मैंने मेजरमेंट लिया था तो पूरा का पूरा मेजरमेंट यह है, लंबाई चौदह, सीने का साइज़ है पैंतीस, कमर है अड़तीस, बाजू ग्यारह, आगे से गोलाई दस और पीछे का गला साढ़े दस है और जो बस्ट पॉइंट है वो है दस इंच। तो जब आप बैक वाले पार्ट की जब मार्किंग करते हो तो आपको क्या करना है, जो भी आपकी लंबाई है, जैसे चौदह लंबाई है तो चौदह की जगह आपको पंद्रह इंच पर निशान लगाना है। ये देखिए इस जगह से टोटल जो निशान लगेगा वो लगेगा पंद्रह इंच पर। अब पंद्रह इंच पे निशान क्यों लगाना है ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। ये देखिए आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा जब इसके शोल्डर की सिलाई होगी और आधा इंच हमारा नीचे रह जाएगा। ये देखिए आधा इंच का मैं यहाँ पर निशान लगा लेता हूँ इस प्रकार से, जो हमारा बैक में मार्जिन में जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से। तो कुल मिला के जो लंबाई तैयार रहेगी वो रह जाएगी हमारी चौदह इंच, आधा इंच नीचे मार्जिन और आधा इंच इसमें ऊपर चला जाएगा, चौदह इंच लंबाई तैयार रह जाएगी। लंबाई का काम क्लियर होने के बाद अब आते हैं इसके शोल्डर पर। तो दोस्तों वैसे तो शोल्डर जो होता है, शोल्डर का सिंपल सा फार्मूला ये होता है, देखिए मैं आपको यहाँ बता देता हूँ लिखकर। अगर पीछे से आप कोई ऐसा गला बना रहे हो जिसका साइज पीछे से छः इंच, सात इंच, आठ इंच तक है, ठीक है, चाहे वो पाँच इंच का गला है क्यों ना हो, पाँच हो, छः हो, सात हो, आठ हो, तो सिंपल फार्मूला ये है कि आपको जो तीरा यानी कि जो शोल्डर वो रखना है छः इंच, ठीक है, और आर्मोल आपको रखना है कितना, आर्मोल उसका रखना है आपको साढ़े छः इंच, हमेशा आधा इंच बढ़ाकर। लेकिन जब आपको डीप गला बनाते हो, डीप गले का मतलब होता है नौ इंच, दस इंच, ग्यारह इंच। जब आप नौ, दस, ग्यारह इंच तक का कोई गला बनाओ तो आपको जो तीरा है यानी कि जो शोल्डर है वो आपको छः की जगह आपको साढ़े पाँच इंच करना है। तो इसलिए इसका जो शोल्डर है मैं रखूँगा साढ़े पाँच इंच। ये देखिए इस प्रकार से, ये आधा इंच तो हुकाई का मार्जिन है और शोल्डर हम रखेंगे साढ़े पाँच इंच, ठीक है। वैसे तो दोस्तों सिंपल सा फार्मूला मैंने आपको समझा दिया है। अगर मैं डिटेल में आपको इस चीज़ को समझाता हूँ कि भाई मैंने साढ़े पाँच क्यों लिया है, ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों एक अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं, जिसमें मैं एक एक चीज़ को बारीकी से बताऊंगा, जिसमें कि हम इस फार्मूले को समझेंगे कि कितने डीप गले में कितना जो है शोल्डर रखा जाता है। फिलहाल मैं आपको, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, डिटेल में मैं नहीं जा रहा, बस इतना बता देता हूँ कि अगर आप पीछे से गला पाँच, छः, सात, आठ इंच तक रखते हो तो आपको तीरा रखना है कितना, छः इंच। और अगर आप गला पीछे से नौ, दस, ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह इंच बना रहे हो तो आपको जो तीरा है वो रखना आपको साढ़े पाँच इंच, क्योंकि जितना डीप गला होगा उतना ज़्यादा वो फैलता है, तो फैले ना, इसलिए साढ़े पाँच इंच का जो है ये फार्मूला आपको यूज़ कर लेना है। अब बात करते हैं इसके आर्म होल की।
साढ़े पाँच तीरा, लेकिन आर्म होल जो है आपको वो रखना है इसका साढ़े छः इंच। साढ़े छः इंच एक आर्म होल बिल्कुल सफिशिएंट आर्म होल रहता है और मैं काफ़ी सारी वीडियोज़ में इसके बारे में बता भी चुका हूँ। इस प्रकार से हो गया साढ़े छः इंच इसका आर्म होल और इस लाइन को बिल्कुल सीधी इस प्रकार से ड्रॉ कर लेना है। तो सिंपल फार्मूला ये है कि साढ़े पाँच तो मैंने लिया इसका शोल्डर और साढ़े छः इंच मैंने लिया इसका आर्म होल। अब बात करते हैं इसके सीने के साइज की। तो यहाँ से आपको ढाई इंच नीचे एक निशान लगाना होता है जो कि हमारा लोअर बस्ट और अपर बस्ट का मेजरमेंट होता है। तो एक मीडियम साइज के लिए ढाई इंच नीचे निशान लगाओ। अब इसमें आपको मार्किंग कैसे करनी है, जैसे कि आपको पता सीने का साइज है 35 इंच। तो इसमें क्या होता है कि जब आपको डीप गला बनाते हो, डीप गले का मतलब मैंने अभी आपको बता ही दिया कि 9 इंच से ऊपर जो कोई गला होता है वो डीप में आता है। तो आपको क्या करना है, जो भी आपका बॉडी मेजरमेंट होता है इसमें आपको एक इंच प्लस करना है। एक इंच मैंने प्लस कर दिया, कितना हो गया, ये हो गया छत्तीस इंच। तो इस प्रकार से छत्तीस का वन फोर्थ कितना होगा, नौ, नौ चौक छत्तीस। तो इस जगह से आपको नौ इंच पर एक निशान लगाना है। देखिए नौ चौक छत्तीस, और इस निशान को बिल्कुल सीधा आपने इस प्रकार से नहीं लेकर जाना, हल्का सा अंदर की तरफ घुमा लेना है, जिससे कि आपकी जो लोअर बस्ट है ना वो थी कितनी, वो थी चौंतीस, तो इसमें जाके वो कवर हो जाएगी। तो अगर बिल्कुल सीधा लेकर जाओगे इस प्रकार से तो क्या है कि थोड़ा सा यहाँ पर कपड़ा इकट्ठा होता है, वो झोल बनता है। तो लोअर बेस्ट और अपर बेस्ट का फार्मूला यहाँ पर आपका क्लियर हो जाता है। अब आते हैं इसकी कमर पर। तो कमर का सिंपल सा फार्मूला है, जित ब्लाउज किसी भी प्रकार का क्यों ना हो, सिंपल हो, कटोरी हो, डबल कटोरी हो, प्रिंसेस हो, पैडेड हो, कैसा भी ब्लाउज हो, उसमें कभी भी कमर में आपको लूजिंग नहीं देनी। जो भी कमर का साइज है पूरा कमर आपको उसी प्रकार से रखना है। जैसे कमर तीस है तो तीस का वन फोर्थ कितना होता है, साढ़े सात। ये साढ़े सात पे आपको निशान लगा लेना है। तो दोस्तों कमर का जो चौथा हिस्सा वो होता है साढ़े सात। ये साढ़े सात पे मैंने निशान लगा लिया है। इस निशान को लगाने के बाद अब इसमें हम डार्ट पॉइंट के लिए अलग से मार्जिन रखेंगे। तो अलग से डार्ट पॉइंट के लिए मार्जिन आप सवा इंच या फिर डेढ़ इंच रख सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से ये बैक साइड में मैंने डार्ट पॉइंट का मार्जिन लिया है। इन दोनों निशानों को आपस में इस प्रकार से आपको मिला लेना है। ये देखें तो इस निशान पर आपकी आ जाएगी फिटिंग की सिलाई। और इसके अलावा आप इसमें आगे एक्स्ट्रा डेढ़ इंच या फिर दो इंच के करीब एक्स्ट्रा मार्जिन रख सकते हो। तो इसमें मैं डेढ़ इंच के करीब एक्स्ट्रा मार्जिन रखूँगा। ये देखिए ये मैंने डेढ़ इंच के करीब एक्स्ट्रा मार्जिन इसमें रख लिया है। और इस एक्स्ट्रा जो मार्जिन पे जो मैं निशान लगा रहा हूँ यहाँ पर हमने इसकी कटिंग करनी है। अब बात करते हैं आर्म होल की गोलाई की। तो आर्म होल की गोलाई के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे एक छोटा सा निशान लगाना है और यहाँ से जो दूरी रखनी है वो रखनी है आपको एक इंच की। ये देखिए एक इंच की। अब एक इंच की दूरी क्यों रखनी है, क्योंकि दोस्तों जब आप डीप गला बनाते हो तो उसमें आपको ये जो दूरी एक इंच की रखनी है। अगर आप नॉर्मल गला बना रहे हो पाँच छः सात इंच तो ये दूरी आपको डेढ़ इंच रखनी है। इससे क्या होता है कि फ्रेंड्स ये देखिए पहले मैं मार्किंग कर लेता हूँ। इस प्रकार से बिल्कुल राउंड में इसको लेना है और जो भी आपकी फिटिंग का जो निशान आ रहा है यहाँ पे जाके उसको मिला लेना है। क्योंकि दोस्तों जितना ज़्यादा डीप गला होगा ना, ये देखिए मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए इतना डीप गला है, लगभग ये ग्यारह इंच के करीब गला है, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूँ।
ये देखिए, जितना डीप गला होगा पहनने के बाद उतना ज़्यादा ये फैलेगा और फैलने के बाद ये जो आर्म होल वाली जगह होती है ना, यहाँ पर कपड़ा इकट्ठा होता है बैक साइड में, तो कपड़ा इकट्ठा ना हो फैलने के बाद, इसलिए क्या करना है आपको, यहाँ पर जो हम ये जो आर्म होल की जो गोलाई का जो मैंने निशान लगाया ना अभी, ये वाला, ये वाला, ठीक है, ये आपको क्या रखना है, एक इंच ही रखना है। तो इस प्रकार से जो बैक वाला पार्ट है इसकी मैंने मार्किंग कर ली है। अब इस मार्किंग पर मैं करूँगा इसकी कटिंग। ये देखें कैसे होगी, बिल्कुल सीधी कटिंग करनी है। तो ये हो गया हमारा बैक वाला पार्ट जिसकी मैंने कटिंग कर ली है। अब आते हैं इसके फ्रंट वाले पार्ट पर। तो फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग आपको कैसे करनी है, तो उसके लिए फ्रेंड्स ये देखिए आपको क्या करना है। जब आपने इसके फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करनी है तो उसके लिए बहुत ही आसान है। तो उसके लिए आपको ये देखिए ये जो है, क्योंकि ये बैक से इसमें हुक लगेंगे और आगे से जो इसमें हुक नहीं लगेंगे, लेकिन आगे का जो पार्ट है हमने फिर भी उसको अलग-अलग काटना है। क्यों काटना है, जब उसको मैं सिलूंगा तब वो चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। तो ये देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, इसको ऐसे कैसे आपने रख लेना है, बिल्कुल इसके बराबर, बिल्कुल इसके बराबर। अब इससे ऊपर इस कपड़े को हम लेकर नहीं जा सकते क्योंकि यहाँ पर इसकी कटिंग यहीं तक है, तो बिल्कुल इसके बराबर रख लो, ऐसे कि ऐसे। इसको मैंने रख लिया। अब यहाँ से बिल्कुल बराबर इस प्रकार से निशान लगाना है, इधर भी, इधर भी और इधर भी। अब बात करते हैं इसकी बेल्ट की। तो दोस्तों ये है हमारा लंबाई का निशान, ये देखिए ये दिख रहा है ना निशान आपको। बस इस निशान से आपको दो इंच ऊपर, ये देखिए दो इंच ऊपर एक निशान लगाना है और बिल्कुल सीधा स्केल से आपको इस निशान पर सीधी लाइन एक ड्रॉ कर लेनी है। दो इंच का जो मैंने निशान लगाया ना ये वाला, अब इस कपड़े को उठाओ और नीचे वाले कपड़े पे ऐसे एक लाइन सीधी ड्रॉ कर लो, बिल्कुल सीधी। ये लाइन मैं ड्रॉ कर ली है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इस जगह से आपको साढ़े चार इंच की दूरी रखनी है, देखिए साढ़े चार, ठीक है, बिल्कुल सीधा आना है और साढ़े चार इंच के बाद आपको इसको इस प्रकार से घुमाव देना है। ये देखिए इस तरह से ये घुमाव आपका कितने ऊपर जाना है, मैं आपको इस चीज़ को क्लियर कर देता हूँ। ये देखिए ये जो घुमाव है आपका लगभग सवा दो या फिर ढाई इंच के ऊपर जाना चाहिए। अगर आप ढाई इंच तक भी लगा लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपकी जो बेल्ट की जो शेप है बहुत ही शानदार आएगी। इसको बिल्कुल सीधा लेके जाना है, कहाँ तक, साढ़े चार इंच तक, ये देखो। और उसके बाद इसको आपने ऊपर घुमाव देना है ढाई इंच तक इस प्रकार से। और जब आपने कटिंग करनी है तो कटिंग करते समय यहाँ से आधा इंच और एक्स्ट्रा आपको मार्जिन रखना है इस तरह से, और इसके नीचे नीचे आपको ये मार्क करना है और बस यहीं पर आपको कटिंग कर लेनी है। कटिंग कैसे होगी ये देखें।
यहाँ से मैंने ये कटिंग कर ली है। अब इसी प्रकार से बाकी जो कटिंग है आपको इस वाली जगह से भी बिल्कुल बराबर कटिंग कर, तो इस तरह से आप देखें ये जो है हमारा जो फ्रंट वाला पार्ट है वो इसकी मैंने कटिंग कर ली है। अब आते हैं इसकी बेल्ट पे। यहीं से इसकी जो है बेल्ट आसानी से निकल जाएगी। कैसे निकलेगी ये देखिए, आपको क्या करना है, ये जो कपड़ा है ना ये वाला, इसको इसके ऊपर चढ़ा लेना। जो ये मैंने निशान लगाया था ना आधा इंच का, इसके ऊपर इस, इस प्रकार से इसको चढ़ा लो आधा इंच। ये देखें, इसको मैंने इसके ऊपर इस प्रकार से आधा इंच चढ़ा लिया है, बिल्कुल सीधा रख लिया। अब इसकी हम लंबाई नापते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल लंबाई कितनी चाहिए हमें, हमें लंबाई चाहिए चौदह इंच। ये देखिए चौदह इंच लंबाई यहाँ पर आ रही है। इसी प्रकार से ये निशान आप इधर लगा लो, यार ये चौदह इंच लंबाई, और यहाँ पर बिल्कुल सीधा इस प्रकार से इस स्केल को रखना है आपने। ये देखिए इस स्केल को मैंने रख लिया। तो इस प्रकार से ये जो इसकी बेल्ट है आपको नज़र आ रही होगी। अब जब आपने कटिंग करनी है तो कटिंग करते समय भी आपको नीचे से भी इसको थोड़ा सा बढ़ाकर रखना है, क्योंकि आधा आधा इंच तो ये ऊपर ही चला जाएगा, तो लंबाई जो है लंबाई के लिए मार्जिन नहीं बचेगा। अब इसमें आप कम से कम आधा इंच के करीब एक्स्ट्रा जो है इसको बढ़ाकर रखो, आधा भी रख सकते हो, पौन इंच भी आप इसको रख सकते हो। इस प्रकार से देखिए इसकी कटिंग हमने करनी है। अब बेल्ट की जो परफेक्ट लंबाई हमें वो कितनी रखनी है देखें, क्योंकि जो कमर है, कमर है हमारी तीस इंच, तो इस जगह से तीस का आधा कितना होता है, तीस का आधा होता है पंद्रह, और पंद्रह का आधा साढ़े सात, ये हो गया साढ़े सात। और एक्स्ट्रा जो मार्जिन हमने लिया था वो लिया था हमने डेढ़ इंच, तो डेढ़ इंच का ये हमारा मार्जिन हो गया। तो इस जगह पर आप इसकी कटिंग कर सकते हो, देखो इस प्रकार से। तो ये हो गई हमारी बेल्ट, इसे आप इस प्रकार से भी देख सकते हो। तो ये हो गई बेल्ट, ठीक है। और इसको एक बार मैं आपको नाप के दिखा देता हूँ। लंबाई टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आ रही है इसकी, बल्कि साढ़े चौदह ही आ रही है, बल्कि सिलने के बाद ये कंप्लीट आपकी चौदह इंच ही बैठेगी। तो ये हो गया हमारा फ्रंट और बैक। अब आते हैं इसकी स्लीव्स पर, बाजू पर। तो कपड़ा है मेरे पास ये वाला बचा हुआ। अब इसमें बाजू की कटिंग आपको कैसे करनी है, तो ये देखिए कपड़ा डबल है, डबल कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद एक सीधा निशान खींचेंगे पहले। अब इस निशान पर पहले करेंगे हम कटिंग। इसके बाद आपको तीन इंच डाउन एक निशान लगाना है इस प्रकार से। बाजू की लंबाई लेनी है, बाजू की जो लंबाई है वो है ग्यारह इंच, तो यहाँ से आधा इंच ऊपर छोड़ते हुए ग्यारह इंच पे निशान लगा लो। और बाजू को अगर आप आगे से तुरपाई वाला बनाना चाहते हो तो ज़्यादा मार्जिन रखो, अगर इसे बाजू को गुम बनाना चाहते हो तो आधा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन आप रख सकते हो। मैंने इसको गुम ही बनाना है तो आधा इंच मैंने मार्जिन रख लिया। बाजू की गोलाई है दस इंच, तो दस का आधा होता है पाँच, ये पाँच इंच पे मैंने निशान लगा दिया।
अब बाजू की जब भी कटिंग करनी तो यहाँ से ढाई इंच तक तो ढाई इंच तक बिल्कुल सीधा चलना है इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद आपको धीरे धीरे इसमें घुमाव देना है और इस घुमाव को नीचे की साइड आपको लेकर जाना है तीन इंच वाले निशान में। कितना लेकर जाना है इसके लिए हमारा फार्मूला सिंपल सा, जो भी सीने का नाप होता है, जैसे कि सीने का नाप है पैंतीस, कोई लूजिंग नहीं देनी, सीने का नाप है पैंतीस, तो पैंतीस का आपको करना है वन फोर्थ। पैंतीस का वन फोर्थ कितना होता है, पौने नौ। इस प्रकार से क्रॉस में देखो पौने नौ कहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है पौने नौ। अब इसमें से आधा इंच और कम कर देना है। आधा इंच कम करने के बाद कितना बचता ही, ये बचता है सवा आठ। तो सवा आठ पर आपका आएगा बिल्कुल परफेक्ट जो है आर्म होल का नाप। तो अब उठानी है शेप पट्टी। शेप पट्टी की मदद से इसको आपने इस प्रकार से पकड़ा और ये मार्क कर दिया। और इसके अलावा एक्स्ट्रा मार्जिन आगे से फोल्ड करने के लिए, यानी कि एक्स्ट्रा मार्जिन हमने जो रखा है, अगर बाजू कभी लूज़ करनी हो तो उससे आप इसको लूज़ कर सकते हो। बाजू की भी कटिंग मैंने कर ली है। अब बाजू का जो फ्रंट वाला आर्म होल होता है उसमें आपको क्या करनी है, शेप देनी है। जो हम कटिंग करते हैं ना आर्म होल की, तो ढाई इंच तक तो कुछ नहीं, उसके बाद हल्का हल्का सा घुमाव दो आधा इंच के करीब इस प्रकार से, और आपको फ्रंट वाले आर्म होल की अलग से कटिंग करनी है। देखिए बाजू की कटिंग हो चुकी है। यह है हमारा बैक वाला पार्ट। अब बैक वाला जो पार्ट है इसमें हम डार्ट पॉइंट लगा लेंगे। तो डार्ट पॉइंट हमारा कितना था, डार्ट पॉइंट था हमारा दस, तो दस की जगह साढ़े दस पे आपको लगाना है निशान। ये देखिए साढ़े दस पे आपको इस प्रकार से निशान लगाना है। यहाँ से जो नॉर्मल हम दूरी रखते हैं वो रखते हैं चार इंच के करीब, तो चार इंच की दूरी पर निशान लगेगा बिल्कुल सीधा इस प्रकार से। क्योंकि जो हमने बैक में जो मार्जिन लिया था डार्ट पॉइंट का, वो लिया था लगभग डेढ़ इंच, तो इस प्रकार से लगभग ये डेढ़ इंच के करीब आपको जो है ये डार्ट पॉइंट का मार्क लगा लेना है इस प्रकार से देखें, ठीक है। इन डार्ट पॉइंट को आप दूसरी साइड भी इसी प्रकार से लगा लो। तो ये तो हो गया बैक, ये हो गया बाजू। अब आते हैं इसके फ्रंट वाले पार्ट पर। तो ये है इसका फ्रंट पार्ट। फ्रंट पार्ट में अभी फ्रंट आर्म होल की हमने कटिंग नहीं करी थी। इसकी कटिंग आपको इस प्रकार से हल्का हल्का सा घुमाव देते हुए लगभग आधा इंच से पौना इंच के बीच में इस प्रकार से आपको इसकी अलग से फ्रंट आर्म होल की कटिंग करनी है, ठीक है। अब क्योंकि दोस्तों ये जो बेल्ट है ना, ये वाली, ये बेल्ट को अब बीच में से नहीं कट करना, लेकिन इसका जो गला है ये वाला, अब इसमें जो गले की शेप देनी है बिल्कुल ईजी है, ये बिल्कुल बंद है आगे से, इसको आपने इस प्रकार से कट कर लेना है, ये देखें। लेकिन बेल्ट को कट नहीं करना, सिर्फ इसको ही आगे से आपने इस प्रकार से कट करना है। तो इस प्रकार से जो है कटिंग हमारी हो चुकी है। और अब अस्तर पे कटिंग मैंने की है, लेकिन अब जो हम कटिंग करेंगे वो हम कटिंग करेंगे कहाँ पर, इसके मेन फैब्रिक पर। लेकिन मेन फैब्रिक पर कटिंग करने से पहले इसमें जो है हम डार्ट के जो निशान है वो भी लगा लेते हैं। तो डार्ट के निशान आपको कैसे लगाने हैं ये देखिए, यहाँ से जो हमारा डार्ट पॉइंट था वो कितना था, दस इंच, आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा, कितना रह गया, ये देखिए आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। तो फिर हमें दस इंच जहाँ पर भी आ रहा है यहाँ पे निशान लगा लेना है। अगर आप डायरेक्ट लगाना चाहो तो साढ़े दस पे भी निशान लगा सकते हो, क्योंकि आधा इंच ऊपर ही मार्जिन में चला जाएगा। यहाँ से जो दूरी रखनी है आपको चार इंच इस प्रकार से। तो ये होगा हमारा मेन डार्ट, जो कि हमारा आता है कितना, लगभग डेढ़ इंच के करीब। तो इस प्रकार यहाँ पर आप इस प्रकार से ये कट लगा लो, ये हो गया हमारा मेन डार्ट, ठीक है। अब यहाँ से आपको दो इंच की दूरी पर एक निशान लगाना है, ठीक है। और इधर से जो दूरी रखनी है ये वाली, ये भी आपको दो इंच रखनी है। इसको बिल्कुल सीधा इस प्रकार से लेकर जाना है, ठीक है। एक डाट ये हो गई, एक डाट ये हो गई। अब आते हैं तीसरी डाट पर। तो तीसरी डाट के लिए इधर से आपको दो इंच की दूरी पर एक निशान लगाना है इस प्रकार से। और ये वाली जो डाट है हमारी कहाँ जाएगी, ये जाएगी बिल्कुल जस्ट आर्म होल में इस प्रकार से। तो तीन डाट हो गई। अब इन तीनों के सामने एक दो तीन, तीन डाट है, इनके सामने आपको एक डाट और लगानी है इस प्रकार से। बिल्कुल सीधा इसको स्केल को रख लो इस प्रकार से। ये इसका जो है डाट पॉइंट यहाँ पर बन रहा है, तो बिल्कुल सीधा इसको ऐसे खींच लो। तो हमारी एक दो तीन चार, ये चार डाट हो चुकी हैं। यहाँ पर लगाएंगे कट, एक दो, इधर मैंने पहले ही कट लगा लिया और यहाँ पर भी इस प्रकार से हम इस कट को लगा लेंगे। अब जैसे ये जो डाट के निशान मैंने इधर लगाए, सेम इधर भी आपको ये जो डाट के निशान लगा लेने। इसके लिए इस कपड़े को मैं ऐसे पलट लेता हूँ और ये डाट के जो निशान है उभर कर इस साइड भी आ जाते हैं। तो ये हमारे जो मेन अस्तर पे जो कटिंग होती है वो ही मेन कटिंग होती है। अब इस अस्तर की कटिंग के आधार पर ही हमने जो इसका मेन कपड़ा है उसके ऊपर रख के इनकी कटिंग करनी है। तो दोस्तों ये इसका मेन फैब्रिक है, इसको मैंने डबल इस प्रकार से रखा है। इसके ऊपर जो मैंने कटिंग करी है ये देखिए, ये इसके फ्रंट पार्ट हो गई, ये बैक हो गई, ये इसकी बेल्ट हो गई, ये इसकी बाजू हो गई। इसको ऐसे कैसे रख के इसके ऊपर आपने कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स ब्लाउज़ की जो कटिंग है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है और ब्लाउज़ की कटिंग करने के बाद इसके जो गले बनेंगे आगे पीछे के वो बुकरम पर बनेंगे, उनकी भी मैंने कटिंग कर मैंने कर ली है। देखिए ये है इसका पीछे का गला, आप देख सकते हो। ये है अलग अलग दो टुकड़ों में कटेगा, जो मैं वी गला बनाऊंगा, बहुत आसान है। और आगे भी दो अलग अलग इसमें गले बनेंगे, ये देखिए इस प्रकार से। ये है इसके आगे के गले इस प्रकार से, जैसे इसको मैंने अलग अलग किया था ना यहाँ से, तो ये अलग अलग ही दोनों गले यहाँ पर बनेंगे इस प्रकार से देखें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जब ब्लाउज़ की स्टार्टिंग करनी है, ब्लाउज़ को जब आपने स्टिच करना शुरू करना है, तो क्योंकि इस ब्लाउज़ में हमने पैड भी यानी कप भी लगाने, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो मैंने निशान लगाया था ना डार्ट के, इन डार्ट के निशानों को आपको नीचे वाला जो कपड़ा है ना ये वाला, इस पर भी इसको आपने सेट कर लेना। सेम इसी प्रकार से आपको इसमें मार्किंग कर लेनी है और अलग-अलग आपको इसमें डार्ट्स लगानी है। तो मार्किंग बिल्कुल इसके हिसाब से आपको करनी है। पहले यहाँ पर इस प्रकार से कट लगा लें और अलग-अलग जो मार्किंग आपको करनी है उस अनुसार आपने इसमें प्लेट्स लगानी है।
तो ये देखिए जिस प्रकार से इस अस्तर में मैंने ये प्लेट्स लगाई हैं ना, प्लेट्स को लगाने के बाद अब सेम इसी प्रकार से आपको जो इसका मेन फैब्रिक है इसमें भी अलग अलग आपको प्लेट्स लगानी है। देखिए मैंने मार्क यहाँ पर लगा रखे हैं प्लेटों के, इसको इस प्रकार से उठाएँ और प्लेट यहाँ पर लगाएँ। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए जो सिलाई थी, जो प्लेट्स लगाई थी मैंने अलग अलग लगा ली है। नीचे का अस्तर है, ये इसका अपर है। अब आपको क्या करना है, जब इस प्रकार से आप डार्ट की जो सिलाइयाँ होती हैं आपस में जब लगा लेते हो, अब इसको आपस में आपको अटैच करना है कैसे। देखिए आपको यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है इस जगह से और इधर से मिलाते हुए इस सिलाई को इधर आपने निकाल लेना है। इसको यहाँ से सिलाई की शुरुआत होगी और इधर से इसको आपने निकालना है। सेम यही इधर से ही आपको ऐसे करना है, इधर से और इधर से सिलाई को लगाना है। इस सिलाई को लगाने के बाद फिर आपको इसमें बनाना है गला। तो दोस्तों जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं वो पूरा सिंगल एक गला होता है, लेकिन इसके जो गले अलग-अलग कपड़े पे सेट किए जाएंगे, उसको सेट करने के बाद कैसे गले को उस पर जमाना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स इस सिलाई को लगाने के बाद ये देखिए इधर से मैंने इसको अटैच नहीं करा, सिर्फ इतने हिस्से से ही मैंने इसको अटैच किया है। वो मैं बाद में बताऊंगा इधर से क्यों नहीं करा, क्योंकि इसके अंदर हमने पैड भी सेट करने हैं। तो अब आपको क्या करना है, देखिए गले को मैंने इस प्रकार से बनाया, अलग-अलग गले हैं दोनों। अब इस गले को आपको यहाँ पर सेट करना है। कैसे सेट करना है ये देखिए, आपको जितने भी बड़ी गले की चौड़ाई रखनी है, जैसे मैं गले की चौड़ाई रख रहा हूँ तीन इंच, ये देखिए तीन इंच पर मैंने इधर निशान लगाया और तीन इंच पर मैंने इस गले का निशान इधर लगा दिया। अब आपको इस प्रकार से इस गले को उठाना है। ये जो तीन इंच का निशान है यहाँ पर इसको रखा है मैंने इस प्रकार से, देखें इसके बिल्कुल ऊपर, और यहाँ से बिल्कुल एक पैर का मार्जिन रखते हुए इसको आपने ऐसे रखना है बिल्कुल इसके बराबर, ये देखिए ठीक है। और ये जो तीन इंच का निशान है यहाँ पर आपने इसकी अब सिलाई करनी है। तो सिलाई करने से पहले यहाँ पर इसको पहले आप फिक्स कर लो। ये देखिए एक पिन लें और पिन से इसको इस तरह से फिक्स कर लो ताकि अपनी जगह से हिले नहीं, ठीक है। इधर से मैंने फिक्स कर लिया और इधर से फिक्स करने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल एक ये जो जितना मैंने मार्जिन है ना इसके साथ साथ बस आपको सिलाई लगा लेनी और सेम इसी प्रोसीजर को आपने इधर भी कर लेना है। तो इस प्रकार से दोनों गले मैंने बना लिए हैं। दोनों गले को बनाने के बाद अब इसमें हम लगाएंगे रेड कलर की पाइपिंग। आप अपनी चॉइस की कोई भी कलर कंट्रास्ट करके पाइपिंग लगा सकते हो। और पाइपिंग को लगाना कैसे, आइए चलते हैं मशीन पर। गला ये सीधा है, गले को आपने इस प्रकार से उल्टी साइड रख लेना है और ये जो उरेब कपड़ा मैंने लिया है पाइपिंग का, ये आपको थोड़ी दूरी यहाँ से रखनी है, लगभग आधा इंच के करीब, ये देखिए इस प्रकार से, और बिल्कुल किनारे किनारे पर आपको सिलाई लगानी है। इस सिलाई को लगाने के बाद ये देखिए अब ये जितना भी कपड़ा नहीं ये वाला, ये सारा का सारा कपड़ा आपको अंदर की साइड फोल्ड करना है। ये देखिए जैसे इसको मैं करके दिखाता हूँ आपको, बिल्कुल बारीक और एकदम इक्वल पाइपिंग आपकी इस प्रकार से आपको नज़र आएगी। ये देखिए सारा कपड़ा जब अंदर की साइड चला जाएगा, सिलाई को ऐसे आपको लगाना है। देखिए बिल्कुल जड़ में, बिल्कुल किनारे पर आपको इस सिलाई को लगाना है। देखिए।
तो गले के दोनों ही साइड मैंने इस प्रकार से पाइपिंग लगा ली है। पाइपिंग लगाने के बाद अब ये अंदर का जो भाग होता है ना ये वाला, इसके लिए आपके पास दो ऑप्शन है। या तो इसे फोल्ड कर कर आप इसमें सिलाई लगा सकते हो, ठीक है। अगर आप सिलाई नहीं लगाना चाहते तो इस पर आप तुरपाई भी कर सकते हो। फिलहाल इस पर मैं सिलाई ही लगा रहा हूँ क्योंकि डार्क कलर कपड़ा है तो इसमें सिलाई ज़्यादा नज़र नहीं आएगी। अगर आप तुरपाई करो तो बहुत अच्छी बात है। तो बिल्कुल बराबर फोल्ड करके आपने इस प्रकार से इसमें सिलाई लगानी है। तो दोस्तों पाइपिंग जो है मैंने लगा ली है, इसमें मैंने अंदर सिलाई लगाई है। सिलाई को लगाने के बाद अब ये जो दोनों पार्ट्स अलग-अलग हैं, इनको आपने इस प्रकार से बिल्कुल बराबर यहाँ पर रखना है। और जितना भी बड़ा गला आप रखना चाहते हो, आप अपनी सुविधा के अनुसार साढ़े पाँच, छः, सात जितना भी गला आपको बड़ा पहनना रख सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, इसको बंद करने के लिए आपको एक कपड़ा लेना है। कपड़े को इस प्रकार से डबल कर लेना है। डबल करने के बाद इसको अब इस तरह से एक पैच की तरह हमने यूज़ करना है। ये देखिए यहाँ पर रख लिया इसको मैंने बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में, और इस वाले कपड़े को यानी कि पार्ट को आपने इस प्रकार से रखना है, बिल्कुल आमने सामने इस प्रकार से रखते हुए जितना भी बड़ा आप गला रखना चाहो इस प्रकार से पैच को रखो नीचे। और यहाँ पर आपने इस प्रकार से सिलाई की शुरुआत करनी है इधर से और इधर से ला के इसको ख़त्म कर लेना, नीचे आपका पैच लग जाएगा। तो बीच का पैच मैंने लगा लिया है, दोनों अलग-अलग पार्ट एक साथ अटैच हो चुके हैं। अब इसके अंदर हमने कप को सेट करना है। जिस भी साइज़ का आप ब्लाउज़ बनाते हो उसी साइज़ के कप आपको मार्केट से मिल जाते हैं आसानी से। इसे लगाना बहुत आसान है। ये देखिए, ये जो ऊपर वाले पार्ट को आपको हटाना है और इसके बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर आपने इस प्रकार से इस कप को सेट करना है। कप जो है अपने आप ये जो डार्ट्स होती हैं, डार्ट्स के अनुसार अपने आप ये अपनी पोजीशन ले लेगा और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ये देखिए एक कप इधर सेट हो चुका है और एक कप आपको इधर सेट कर लेना है। ये देखिए इस प्रकार से। तो आप देखें कप एकदम परफेक्ट तरीके से ये सेट हो चुका है। अपनी जगह इसने अपने आप ही सेट हो जाना होता है। जब हमने ये डार्ट्स डालते हैं, जो प्लेट्स लगाते हैं ना, तो कप अपने आप सेट हो जाता है। अब जैसे ही कप को मैंने यहाँ पे रखा है, अब आपको इसमें लगानी है सिलाई। तो सिलाई लगाने के लिए ये देखिए बहुत ही आसान है। आपने बिल्कुल सेंटर में इस प्रकार से दो ऑप्शन होते हैं आपके पास, आप चाहें तो इस प्रकार से इस पूरे राउंड में भी इसमें सिलाई लगा सकते हो। ये देखिए पहले इसको एक सर्कल कर लो, ठीक है, जैसे ये मैंने सर्कल बनाया। अब इस सर्कल के साथ साथ बस आपको इस प्रकार से इसमें सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने से पहले ये जो कप है, इस कप को थोड़ा आपने इस प्रकार से उल्टा कर लेना है ताकि सिलाई लगाने में आपको कोई दिक्कत ना रहे। बस इसके साथ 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 आपको इसमें सिलाई लगानी है। ये अपनी पोजीशन पे अपने आप सेट हो जाता है। दोनों कप आपको ऐसे लगा लेने हैं। उसके बाद ये जो ओपन स्पेस है ना ये वाला, इसको भी आपने इस प्रकार से यहाँ से पकड़कर और इस सिलाई को ऐसे कैसे लगा के इसको पूरे को बंद कर लेना है। कप मैंने सेट कर लिया है। कप सेट करने के बाद फ्रेंड्स ये जो बेल्ट है, बेल्ट में भी अस्तर को मैंने इस प्रकार से आप देखें नीचे अटैच कर लिया है। अब इस जगह पर भी हमें पाइपिंग लगानी है। यहाँ पर पाइपिंग लगाना बहुत आसान है। उरेब कपड़ा लेने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सीधा कपड़े से जो आपको पाइपिंग लेनी है। पट्टी कम से कम एक इंच चौड़ी आपकी होनी चाहिए। अब इसमें पाइपिंग को लगाना कैसे है, देखिए इसको मैं डबल करूँगा। डबल करने के बाद इसको मैंने इस प्रकार से रखना है। देखें ये जो बंद, ये जो खुला वाला भाग है ना, ये वाला, ये आपको इस साइड रखना है। और इस प्रकार से देखिए ये जो पाइपिंग को आपने लगाना कैसे, उसको मैं आपको समझाता हूँ।
मशीन पर। ये देखिए, ये जो ओपन स्पेस है ना, ये वाला, इसको ऐसे पकड़ा आपने और इसको इस साइड रखा और जितनी भी बड़ी आपको पाइपिंग रखनी है, जितनी गले में थी उतनी ही दूरी पे ये सिलाई आपको इस प्रकार से लगानी है। देखें, इसके बाद हल्का हल्का यहाँ पर कट लगा लो क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी गोलाई है, ठीक है। और इसके बाद जब आप देखोगे ना, इस प्रकार से आपको ये पाइपिंग नज़र आएगी। ये देखो, ये पाइपिंग आपको कुछ इस प्रकार से नज़र आएगी। इसके बाद क्या करना है, इधर से ये देखिए, ये जो कपड़ा एक्स्ट्रा है इसको आप यहाँ से कट कर लो और कट करने के बाद इसको देखिए मैंने फोल्ड कर रखा है। फोल्ड करने के बाद अब आपको इधर से पाइपिंग की शुरुआत करनी है। ये देखें, इस कपड़े को डबल करेंगे, थोड़ा सा कपड़े को बाहर की साइड निकालते हुए ऐसे, यहाँ पर भी हल्के हल्के से कट लगा लेंगे गोलाई वाली जगह पर। और अब ये देखिए, ये जो पाइपिंग आपकी इस प्रकार से आपको नज़र आएगी, देखें। और ये जो इस कपड़ा जो निकला हुआ है ये आपका अंदर की साइड ऐसे फोल्ड हो जाएगा, ये देखें। और इसको अच्छा लुक देने के लिए अच्छी तरह से ये पाइपिंग सेट हो जाए, इसके अच्छी तरह से आप प्रेस कर लो। तो दोस्तों ये देखिए, इसको मैंने अच्छी तरह से प्रेस कर लिया है। अब इसको क्या करना है, ये जो कपड़ा थोड़ा सा आपको दिख रहा है ना, इसको अंदर की साइड फोल्ड करते हुए यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में कॉर्नर बनाते हुए बिल्कुल बीचों बीच आपको सेंटर में यहाँ पे रखना है। ये देखिए इस प्रकार से। और इधर से आपको सिलाई की शुरुआत करनी है, सेंटर से ही सिलाई की शुरुआत करनी है। और इसको आधा इंच का जो मार्जिन है नीचे की साइड रखते हुए ना आपने ऐसे कैसे इसमें सिलाई लगा लेनी है। और ये सिलाई को लगाना कैसे, आइए चलते हैं मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से ये जो बेल्ट है, इसको बेल्ट को मैंने अटैच कर लिया है। बेल्ट को अटैच करने के बाद अब आते हैं इसके बैक वाले पोर्शन पर। तो बैक में बिल्कुल आसान है, जैसे हम नॉर्मल अस्तर जोड़ते हैं, अलग-अलग पहले इसके अस्तर जोड़ेंगे। अस्तर को जोड़ने के बाद इसमें जैसे मैंने आगे अलग-अलग गला बनाया है, सेम इसी प्रकार से आपको इसमें पीछे की साइड भी अलग-अलग जो है गला बना लेना है। गले को बनाने के बाद फिर इसकी जो बाजू है, बाजू में भी आपको सिंपल नॉर्मल फोल्ड करके आगे पाइपिंग लगा लेनी है। पाइपिंग लगाने के बाद गले को बनाने के बाद इसकी जो फिटिंग है वो कैसे करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों ये है इसका बैक पार्ट जो मैंने रेडी कर लिया है। इसमें बैक में हुक लगेंगे इस जगह पर और गला मैंने पीछे बनाया है वी, और वी गले की मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी कैसे वी गला बनाया जाता है। अब बात करेंगे इसके शोल्डर को अटैच करना है, आपस में शोल्डर को जोड़ना है, बिल्कुल गुम तरीके से शोल्डर इसके कैसे अटैच होंगे आइए मैं आपको बताता हूँ। तो शोल्डर को बिल्कुल आमने सामने इस प्रकार से रख लेना है और बिल्कुल सीधी इस प्रकार से पकड़ते हुए आपको सिलाई लगानी है। कम से कम आपको इधर मार्जिन रखना है, देखें। तो इस तरीके से देखिए जो मैंने सिलाई लगाई है बिल्कुल कम मार्जिन लिया, ज़्यादा मार्जिन मैंने नहीं लिया। अब इसको आपने इस प्रकार से उल्टी साइड से सिलाई लगानी है, तो जिससे कि यहाँ पर बिल्कुल गुम सिलाई आपकी लगेगी। देखें कैसे।
तो ये देखिए इस प्रकार से जो आपका जो शोल्डर है बिल्कुल यहाँ से गुम तरीके से हमने इस स्टिच को लगा लिया है। दोनों ही शोल्डर आपको इसी प्रकार से अटैच कर लेने हैं। तो शोल्डर की सिलाई को लगाने के बाद अब बात करते हैं इसकी फिटिंग की। तो फिटिंग के लिए दोस्तों आप देख सकते हो इसमें मैंने इस प्रकार से निशान लगा रखे हैं पहले से ही। सीने का जो साइज़ है छत्तीस है और छत्तीस का आधा कितना होता है अट्ठारह। तो ये देखिए इस प्रकार से अट्ठारह इंच पे मैंने निशान लगा लिया। कमर इसकी तीस है तो तीस का आधा कितना होता है पंद्रह, ये पंद्रह इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। अब सेम इसी प्रकार से इस साइड भी मैंने निशान लगा लिए हैं। ये देखिए कमर है तीस तो तीस का वन फोर्थ कितना होता है साढ़े सात, ये साढ़े सात पे निशान लगा लिया। और छत्तीस का वन फोर्थ होता है नौ इंच, ये नौ इंच पे मैंने इस प्रकार से निशान लगा लिया जहाँ पर ये गले की शेप आ रही है। ये निशान मैंने इस साइड भी लगा लिए हैं। ये देखिए यहाँ से साढ़े सात और इस जगह से ये पहले से हमारा निशान लग रहा था नौ इंच पे। सिलाई आपको कैसे लगानी है, इस सिलाई को लगाने से पहले आपको क्या करना है, ये देखिए पीछे से यहाँ से गुम है लेकिन यहाँ से अभी ये गुम नहीं है, तो पहले आपको एक पट्टी लगानी है जो उसके अंदर हम फोल्ड कर सके, आधा इंच का मार्जिन जाएगा। ये देखिए इस प्रकार से। तो इस पट्टी को लगाने के बाद साइड की हम फिटिंग कर लेंगे। इसको इस प्रकार से पकड़ना है और बिल्कुल इक्वली एकदम बिल्कुल ये बराबर आ जाएगा। साइड की फिटिंग करने के बाद इसकी जो बाजू है, बाजू मैंने पहले से तैयार कर रखी है, बाजू के आगे पाइपिंग मैंने लगा ली है। जो भी आपका बाजू का साइज़ होता है, बाजू आपको इस प्रकार से देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पर निशान लगा रखे हैं। बाजू का जो साइज़ होगा इस प्रकार से बाजू को हमने लगाना है। ये देखें जो बाजू का साइज़ होगा फिटिंग के अनुसार यहाँ पे एकदम परफेक्ट ये बाजू यहाँ पर आ जाएगी। बाजू को लगाने के बाद, पहनने के बाद जो फाइनल इसका लुक आएगा कैसा आएगा वो मैं आपको दिखाता हूँ।